तो जैसे कि दोस्तों Great Wall Motors की दुनिया की सबसे सस्ती इलेक्टिक कार भारतिय बाजार में अब होने जारी है लाउंच तो चलिए जानते हैं इस दिगंबा रॉट्टो निर्माता कंपनी Great Wall ने भारतिय बाजार में अब अपनी नई इलेक्ट्रिक कार ORA R1 को पेश करने की पूरी प्लैनिंग कर ली है बताना चाहूँगा दोस्तो इस कार को भाड़ती है बजार में मई के महीने में हम सभी के लिए लॉंच करा जाना था मगर दोस्तो अब इसके तारीक और महीने को बढ़ा दिया गया है तो चलिए जानते हैं फीचर्स के बारे साथ ही साथ दोस्तो बताना चाहूँगा कि कम्पनी ने इसे All Electric M.E. प्लैट्फॉर्म पर त्यार किया है इसमें आपको 33KWH की लीथियम आइरेन बैटरी देखने को मिलती है जो कि आपको 33KWH की इलेक्ट्रिक बोटर के साथ आती है कम्पनी का दावा है कि दोस्तो उसकी आरवन को फुल चार्ज करके आप इस कार को 351 किलो मिटर तक चला सकते हैं अब दोस्तो बात कर लिजाए कीमत की तो ग्रेट वाल मोटर्स इस इलेक्ट्रिक कार को भारत में किसी भी समय लाँच कर सकती है क्योंकि दोस्तो इसकी निर्धारित लाँचिंग माई में रखी गई थी और तारीक का भी खुलासा नहीं हुआ तब मगर ग्रेट वाल की एक रिपोर्ट में कहा गया कि हम अपनी इस नई इलेक्ट्रिक सस्ती कार को भारतिय बजार में जून या फिर जुलाई के मैने में हम सभी के लिए लाँच कर सकती है कीमत की बात करें तो दोस्तो भारतिय बजार में इस कार की कीमत मात्र 3.40 लेक रूपीज से स्टार्ट होने वाली है और दो विलिंट पर यह हम सभी के लिए उतारी चाहें दोस्तो बात कर लेते हैं इस कार के सबसे खास फीचर के बारे में जो कि आप सभी को काफी पसंद आने वाला है कि ओरा आरवन में आपको आर्टीफिशल इंटेलिजन्ट सिस्टम के साथ कनेक्टिवीटी फीचर का इस्तमालाब कर सकेगे जिसे हैलो ओरा कहने पर दोस्तो ये कार आटोमेटली की अपने अब एक्टिवेट हो जाएगी दोस्तो बताना चाहूंगा कि इस कार के अंदर आपको कमक्री नाइन इंच का टच स्क्रीन इन्फोटेट्मेंट सिस्टम भी प्रोवाइट करवाएगी जो कि एंड्रोइड और एपल कार प्ले सुविदा के साथ आने वाला है तो दोस्तो ये जो टेकनोलोजी है ये काफी मज़ेदार होने वाली है भारतियों के लिए क्योंकि तो दोस्तो मैं जानता हूं कि थोड़े बहुत मेरे फ्रेंडों को इस बात की निराशा होई होईगी कि ग्रेट वाल मोटर्स ने अपनी इस इलेक्टिक ORA R1 को हम सभी के लिए मई के महिने में फाइनली लॉंच करना था मगर दोस्तो कंडीशन को देखते हुए भारतिय बजार में अब इस कार को जून या जुलाई के महिने में ही लॉंच किया जाएगा तो अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और वीडियो को भ झाल